Hello friends, welcome to my channel My Home My Kitchen. आज हम लोग देखने वाले हैं विनोद प्लैटिनम टेस्ला। ये मैंने एक कढ़ाई खरीद ली है। आ, मैंने इससे पहले भी एक दो वीडियो किए थे विनोद के, आ, तो सोचा कि इसका भी वीडियो आपके साथ शेयर कर लूँ। ये विनोद प्लैटिनम टेस्ला की कढ़ाई है। आ, ये कढ़ाई डीप फ्राइंग के लिए मैंने ली है। ये ट्वेंटी सेंटीमीटर के लिए ट्वेंटी सेंटीमीटर की है और वन पॉइंट फाइव लीटर की है। इसे सिक्सटी मंथ की वारंटी दी गई है। ये electric, induction, gas, ceramic, halogen और डिश वॉशर पे चलता है। इनसे सेफ़ है, उस पर यूज़ कर सकते हैं। और ये डीप दी गई है तो डीप फ्राइंग के लिए हो नहीं तो सब्जियां बनाने के लिए बहुत ही अच्छा है। और ये एस एस कॉम्बिनेशन से बना है, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताती हूँ। सेम साइड पे भी यही मेंशन किया हुआ है। ये कढ़ाई मैंने लोकल मार्केट शॉप से ख़रीदी है क्योंकि मुझे साइज़ में छोटा चाहिए था। ऑनलाइन देखते थे पता ही नहीं चल रहा था कि साइज़ कितना बड़ा है या छोटा है, इसलिए मैंने ये देख के लेना था, इसलिए मैंने
लोकल मार्केट से लिया है।
चलिए फ्रेंड्स, अभी ये हम लोग ओपन करके देखते हैं कि ये कढ़ाई कैसी है। और एक चीज़ बताना था कि मैं कढ़ाई लेते वक्त मैं एक स्पेसिफिक था कि उस कढ़ाई को साइड को हैंडल नहीं चाहिए था, सिर्फ सिर्फ एक कढ़ाई चाहिए थी, वो हैंडल प्लास्टिक का हो या स्टील का, मुझे वो नहीं चाहिए था बिल्कुल। ये ऐसे कढ़ाई हो तो साफ़ करने के लिए बहुत ही ईजी जाता है। ये देखिए फ्रेंड, ये है अपनी कढ़ाई, उसके साथ आया हुआ ये वारंटी कार्ड, उसके जो विनोद के अलग अलग कढ़ाई बर्तन वो आते हैं वो मेंशन किए हुए हैं। और यहाँ पे साइड में इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि ये कढ़ाई कैसे यूज़ की जाए, ये सब दिया गया है, डूज एंड डू नॉट्स। और यहाँ पे वो भर के देते ये ये अपनी कढ़ाई है, ये थोड़ी हेवी है, नॉर्मल विनोद की कढ़ाई हेवी ही रहती है और ये डीप है। और एक चीज़ मैंने आपको बताई, ये एस एस कॉम्बिनेशन से बताया बनाया गया है। एस एस यानी ये जो आउटर लेयर है वो double S four thirty magnetic stainless steel से बनाया गया है, तो ये इंडक्शन पे चलता है। नेक्स्ट, बीच में जो लेयर है वो एल्यूमिनियम यूज़ किया है। एल्यूमिनियम का एडवांटेज है हीट डिस्ट्रीब्यूशन जल्दी हो जाता है और कुकिंग का टाइम भी कम लगता है और खाना बिल्कुल जलेगा नहीं। तो आ, ये एडवांटेज है। एल्यूमिनियम का कांटेक्ट बिल्कुल नहीं आता है हमारे खाने से, वो सेंटर में है। और इनर पार्ट जो है वो 18 बाई एट stainless steel से बनाया गया है, जैसे कि वो हेल्दी कुकिंग के लिए बहुत ही अच्छा रहता है क्योंकि कोई टॉक्सिक नहीं तो केमिकल उसका कांटेक्ट नहीं होता है हमारे फूड के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी ये हम लोग सीज़न करके लेते हैं। सीज़न करने के लिए मैं अभी ये कढ़ाई को गैस पे रखती हूँ। गैस का फ्लेम मैंने ऑन किया है। अभी इसमें मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ। अभी ये पानी हमें पूरा बॉईल करना है। गैस का फ्लेम आप हाई भी रख सकते हो। अभी ये पानी उबलने लगा है तो हम लोग ये कढ़ाई को थोड़ा सा घुमाएंगे तो क्या होता है, ये पानी हर जगह लगेगा। अभी उबलना स्टार्ट हो गया है, ये देखिए। अभी गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ मैं।
ये देखिए, ऐसे घुमा लीजिए तो पानी हर जगह लगेगा और नहीं रहती है कढ़ाई तो थोड़ा तो स्मेल रहता ही है तो वो निकल जाता है। अभी ये पानी मैंने फेंक दिया है, अभी कढ़ाई गर्म है और मैं इसमें एक टीस्पून अपना नॉर्मल ऑयल, कुकिंग ऑयल जो रहता है वो लिया है और ब्रश से हर जगह अप्लाई कीजिए। मैं नॉर्मली कोई भी चीज़ ख़रीदती हूँ तो फर्स्ट वो सीज़न करके ही लेती हूँ। अभी ये देखिए, उसमें से थोड़ा सा ऐसे स्टीम आना स्टार्ट हो गया है तो उसका स्मेल ये सब निकल जाता है और अपनी कढ़ाई भी रेडी हो जाती है कुकिंग के लिए। अभी हमारी ये कढ़ाई रेडी है कुकिंग के लिए, हम लोग अभी इसमें कुकिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी इसमें आपको मैं एक रेसिपी बना के दिखाती हूँ। आज हम लोग Potato Nuggets देखने वाले, बच्चों को बहुत पसंद आती है रेसिपी। यहाँ पे मैंने चार आलू लिए हैं, बॉईल किए हुए आलू हैं। अभी हमें उसे स्मैश करके लेना है अच्छे से। उसी में मैंने दो चीज़ क्यूब ग्रेट करके लिए हैं। अभी वो दो चीज़ क्यूब इसमें डालें। मिक्स हर्ब्स, आपके पास मिक्स हर्ब्स हो तो डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, नहीं तो थोड़ा अपना गरम मसाला डाल सकते हैं। और इसमें नमक, लाल मिर्ची पाउडर और ब्रेड क्रम्स। यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून ब्रेड क्रम्स लिए और एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। अभी ये सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके लेते हैं। ये देखिए, अभी हमारा ये रेडी है। नेक्स्ट हमें कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर रेडी करना है। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, नमक और चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं हो तो अपना घर का रेड चिली पाउडर भी आप डाल सकते हैं। और थोड़ा पानी डाल के हमें अब इसका पेस्ट बना के लेना है। अभी न, Potato Nuggets बना रहे हैं तो Potato Nuggets थोड़े ऐसे लंबे लंबे रहते हैं, तो ऐसे बना के लीजिए शेप। और इसे हमें कॉर्नफ्लोर में फर्स्ट डीप करना है और बाद में मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स बना के लिए हैं, उसमें उसे रोल करके लेते हैं। हम लोग कॉर्नफ्लोर में जब डीप करते हैं तो ब्रेड क्रम्स अच्छे से चिपक जाते हैं और बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बन जाती है। एडवांटेज रहता है ब्रेड क्रम्स का। सेम ऐसे ही बाकी सब बना के लेंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने ये सभी बना के लिए आप लोग हम अभी हम लोग इसे फ्राई करके लेंगे। यहाँ पे मैंने तेल गरम करने के लिए पहले ही रख दिया था। अभी ये तेल गरम हो चुका है, अभी इसे हम लोग फ्राई करके लेंगे। ये फ्राई करने के लिए हमें तीन से चार मिनट लगते हैं। अच्छे से ये फ्राई होके आ जाएँगे और कलर भी चेंज होने स्टार्ट हो गया है अभी इसका। और गैस का फ्लेम लो ही रखिए, हाई पे मत कीजिए, नहीं तो ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। अभी फ्रेंड्स ये Potato Nuggets मैं अभी प्लेट में निकाल लेती हूँ। ऐसे ही सब हम बाकी के भी फ्राई करके लेंगे। फ्रेंड्स अभी हमारे क्रिस्पी Potato Nuggets ready है। फ्रेंड्स आपको ये मेरा वीडियो कैसे लगा कमेंट में ज़रूर लिखिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.